StudyIQ IAS, अब तैयारी हुई अफोर्डेबल। उपहार सिनेमा की study. Welcome to study IQ. मेरा नाम है आदेश सिंह। दोस्तों, क्या होगा अगर सैकड़ों लोगों को एक गैस चेंबर में बंद कर दिया जाए? जाहिर है कि इसका परिणाम दम घुटने के कारण वहां मौजूद सभी लोगों की निर्मम हत्या के रूप में सामने आएगा। कहीं आप जर्मनी के तानाशाह एडोल्फ हिटलर द्वारा किए गए होलोकॉस्ट के बारे में तो नहीं सोचने लगे? जी नहीं, हम इस बारे में बात नहीं कर रहे हैं, बल्कि हम बात कर रहे हैं अपने ही देश में घटी ऐसी एक घटना के बारे में। दरअसल ऐसा ही कुछ दृश्य देखने को मिला था 13 जून उन्नीस सौ सत्तानवे के उपहार सिनेमा अग्निकांड में, जिसमें उनसठ लोगों की मौत सिर्फ दम घुटने के कारण हो गई थी। आप सोच रहे होंगे कि आज हम इसकी चर्चा क्यों कर रहे हैं। दरअसल उपहार अग्निकांड पर आधारित एक web series trial by fire Netflix पर रिलीज हुई है और इसी के साथ एक बार फिर से उपहार सिनेमा अग्निकांड चर्चा में आ गया है। इस webseries पर रोक लगाने के लिए सुशील अंसल ने कोर्ट में याचिका दाखिल की थी, जिसे दिल्ली हाई कोर्ट ने खारिज कर दिया। भले ही आज कोर्ट ने इस webseries पर रोक न लगाई हो, लेकिन आज भी इस अग्निकांड के पीड़ितों को इंसाफ नहीं मिला है। आज भी वो सवाल ज्यों का त्यों ही बना हुआ है कि दोष तो साबित हो गया, लेकिन मुजरिमों को जो सजा मिली, क्या वो जुर्म के मुताबिक थी? ऐसे में सवाल यह भी उठता है कि आखिर इतना बड़ा अग्निकांड हुआ कैसे, इसके पीछे क्या कारण थे और आखिरकार क्यों केस के निपटारे में 20 साल लग गए। लेकिन सबसे पहले नजर डालते हैं उपहार अग्निकांड की पूरी कहानी पर। Uphaar cinema fire tragedy, the incident. दोस्तों, वो दौर मल्टीप्लेक्स का नहीं था, सिंगल पर्दे पर फिल्म लगती थी। टिकट मिल जाए तो किस्मत बहुत अच्छी है और नहीं मिला तो ब्लैक में टिकट का जुगाड़ तो होता ही था। आज की तरह बॉलीवुड के सितारे गर्दिश में नहीं थे। उस साल शाहरुख की तीन तीन फिल्में रिलीज हुई और तीनों ने बॉक्स ऑफिस पर खूब पैसे कमाए। लेकिन असल में पब्लिक पागल हुई जून उन्नीस सौ सत्तानवे को, जब जेपी दत्ता ने बॉर्डर फिल्म का पोस्टर रिलीज किया। पोस्टर देख पब्लिक में कोहराम मच गया। फिल्म का शायद ही ऐसा कोई शो रहा हो जो हाउसफुल न गया हो। 13 जून उन्नीस सौ सत्तानवे को फिल्म का पहला शो रखा गया। देशभक्ति से ओतप्रोत फिल्म में लोग सनी देओल, सुनील शेट्टी जैसे कलाकारों की एक्टिंग को देखकर पागल हो रहे थे। फिल्म देखने के लिए सैकड़ों की भीड़ सिनेमाघरों के बाहर हुजूम लगाकर खड़ी थी। दिल्ली के ग्रीन पार्क स्थित उपहार थिएटर में भी फिल्म देखने बड़ी संख्या में लोग पहुंचे हुए थे। फिल्म शुरू हुई और इंटरवल से पहले ही फिल्म के एक कैरेक्टर मेजर कुलदीप चांदपुरी ने गुस्से में मथुरा दास नामक पात्र को छुट्टी पर भेज दिया। मथुरा दास से कुछ ऑडियंस को सहानुभूति हुई तो कुछ को गुस्सा आया। फिल्म के दूसरे हाफ में मथुरा दास वापस आ गया।
वापसी पर अन्य थिएटरों में बैठे ऑडियंस ने तो खूब तालियां बजाईं, लेकिन उपहार थिएटर में सन्नाटा पसरा था। दरअसल थिएटर के बेसमेंट में आग लगने के कारण थिएटर का हाल ऐसा हो गया कि मैदान का धुआं पर्दे को चीरते हुए थिएटर में भर गया हो। आग लगने के बाद किसी को कुछ समझने का मौका ही नहीं मिला। हालात बिगड़ते ही भगदड़ मच गई। लोग तेजी से इधर उधर भागने लगे। कुछ तेजी के साथ ग्राउंड फ्लोर से बाहर निकलने लगे और कुछ लोग ऊपर के एग्जिट गेट की तरफ भागने लगे। लोग इस कदर डरे हुए थे कि ऊपर मंजिलों की खिड़कियों से ही कूदना शुरू कर दिया। कई अंदर ही फंस गए। धीरे धीरे आग का दायरा बढ़ने लगा और लोग धुएं की चपेट में आने लगे। भगदड़ और अंधेरा होने के कारण लोग और ज्यादा घायल हुए। जो लोग खुशकिस्मत थे भाग निकले, लेकिन कुछ लोग वहीं फंसे रह गए और दम घुटने की वजह से तड़प तड़प कर उन्होंने वहीं दम तोड़ दिया। फिल्म का फर्स्ट डे फर्स्ट शो कुछ लोगों की जिंदगी का लास्ट शो साबित हुआ। तेरह जून उन्नीस सौ सत्तानवे की वो खुशनुमा शाम इस तरह से एक नासूर बन जाएगी, किसी ने सोचा भी नहीं था। इस अग्निकांड में उनसठ लोगों की मौत हो गई और सौ लोग घायल हो गए। मरने वाले उनसठ लोगों में से तेईस बच्चे थे। सबसे छोटा बच्चा महज एक महीने का था। सिंगल स्क्रीन थिएटर में इस तरह की घटना का होना सभी के लिए चौंकाने वाला था। इस कांड ने दिल्ली ही नहीं पूरे देश को हिलाकर रख दिया था। लेकिन आखिर ये धुआं आया कहां से? हमें इसके पीछे की क्रोनोलॉजी समझनी होगी। तो चलिए बताते हैं आखिर ये हुआ कैसे। Events that triggered the Uphaar tragedy. दरअसल उपहार थिएटर के बेसमेंट में बिजली के दो ट्रांसफार्मर लगे हुए थे। तेरह जून उन्नीस सौ सत्तानवे की सुबह ही उसमें शॉर्ट सर्किट हो गया था और ट्रांसफार्मर में आग लग गई थी। तुरंत दिल्ली इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंट डीएवी को कॉल किया गया। अब आप तो जानते ही हैं सरकारी काम किस तरह से होता है। डीएवी की देखरेख में ट्रांसफार्मर की मेंटेनेंस शुरू हुई। तारों को ठीक से जोड़ने के लिए क्रिम्पिंग मशीन की जरूरत होती है, लेकिन उसे लाने की जहमत भला कौन करे। जुगाड़ से जब देश चल सकता है तो ट्रांसफार्मर क्या चीज है। सिर्फ उस समय मौजूद कुछ उपकरणों से ट्रांसफार्मर का मेंटेनेंस कर दिया गया। कुछ ही समय बाद सब ठीक है कहते हुए डीएवी के अधिकारी वहां से रफू चक्कर हो गए और शाम होने तक जुगाड़ ने अपना रंग दिखाना शुरू कर दिया। एक केबल ढीली होकर रेडिएटर से जा लगी। रेडिएटर में छेद हुआ और उससे तेल रिसने लगा। तेल के रिसते ही केमिस्ट्री ने भी अपना रंग दिखाना शुरू कर दिया। ट्रांसफार्मर का टेम्परेचर बढ़ने लगा, टेम्परेचर का पारा बढ़ने लगा और फिर भभक कर आग लग गई।
यह सब उस वक्त हो रहा था जब पब्लिक हाथ में पॉपकॉर्न और कोल्ड ड्रिंक लेकर फिल्म का लुत्फ उठा रही थी। ट्रांसफॉर्मर से शुरू हुई आग जा पहुँची बगल के पार्किंग एरिया में। डीजल से पेट्रोल मिला और फिर आग ने दहकती लपटों का रूप ले लिया। पार्किंग में खड़ी 28 कारें धू धू कर जलने लगी। नियम के अनुसार ट्रांसफॉर्मर के पीछे की दीवार छोटी होनी चाहिए थी, लेकिन दीवार को ऊँचा बनाया गया था। फिर आई फिजिक्स की बारी। हवा के साथ और ऊँची दीवार के सहारे धुआँ ऊपर की ओर जाने लगा। यहीं पर थिएटर की ओर जाने वाली सीढ़ियाँ थीं। सकरे रास्ते से होते हुए धुआँ थिएटर हॉल तक पहुँचा और दरवाजे और एसी वेंट्स के थ्रू धुआँ थिएटर हॉल के अंदर भरने लगा। पहले पहुँचा फर्स्ट फ्लोर पर, जहाँ पर 700 लोग बैठे हुए थे, जहाँ से सभी सेफली भाग निकले। उसके बाद धुआँ चढ़ने लगा बालकनी की तरफ, जहाँ 302 लोग फिल्म देख रहे थे। बालकनी में 250 सीटों की जगह थी, लेकिन पैसा कमाने के लिए 302 सीटों को लगाया गया। रेगुलेशन के हिसाब से एग्जिट गेट तो था, लेकिन ज्यादा सीटों की वजह से गेट को बंद कर दिया गया था। इसी के साथ ही ऊपर बालकनी में एग्जॉस्ट फैन होना चाहिए था, लेकिन उसे भी कार्डबोर्ड से बंद कर दिया गया था। सिनेमा हॉल में आग लगने के बाद लाइट सप्लाई भी बंद हो गई थी। घुप अंधेरे के कारण लोग बाहर का रास्ता भी नहीं ढूंढ पा रहे थे। आमतौर पर सिनेमा हॉल में फर्श पर लाइट लगी होती है ताकि रास्ता नजर आ सके, लेकिन उपहार सिनेमा में न तो इमरजेंसी लाइट थी और न ही फर्श लाइट। बालकनी में बैठे लोग बंद दरवाजे को तोड़कर भागने में कामयाब तो हुए, लेकिन वहाँ पहुँच गए जहाँ चाय नाश्ता बिकता है। सिनेमा की छत पर भाग सकते थे, लेकिन सीढ़ी का दरवाजा बंद था क्योंकि ऊपर ऑफिस बना दिया गया था। इसी बीच हॉल में काफी धुआँ भर गया था। बालकनी में दाईं तरफ फंस गए लोगों ने लॉबी की तरफ जाने की सोची, लेकिन ऐसा करना भी संभव नहीं था क्योंकि वहाँ पर वीवीआईपी के लिए आठ सीटों वाला एक बॉक्स बना दिया गया था। इसके साथ ही मुख्य एग्जिट गेट को फिल्म शुरू होते ही लॉक कर दिया गया था। धुएँ के आगोश में आते ही कई लोग बेहोश होने लगे। जो लोग बालकनी में रह गए थे, कार्बन मोनोक्साइड के कारण उनका दम घुट गया। इसके अलावा जिन्हें थिएटर में सुरक्षा की ड्यूटी मिली थी, वो जान बचाने के लिए पहले ही भाग गए थे। फायर ब्रिगेड की गाड़ियाँ वक्त पर नहीं पहुँच पाईं, क्योंकि उस समय बहुत ज्यादा ट्रैफिक था और जिस जगह ये सिनेमा हॉल मौजूद था वो बहुत बिजी लोकेशन थी। वैसे इस घटना में कोई आग में जलने से नहीं मरा, सबकी मौत दम घुटने के कारण हुई थी। जाँच के दौरान और भी कमियाँ देखने को मिली, जैसे ना तो वहाँ एग्जिट लाइट मौजूद थी। बता दें कि एग्जिट लाइट नियॉन कलर की लाइट होती हैं जो बैटरी से चलती हैं। न ही वहाँ पर आग पर अनाउंसमेंट हुई थी क्योंकि अनाउंसमेंट सिस्टम खराब था। न ही वहाँ कोई फायर अलार्म था, न वहाँ पर फोम एक्सटिंग्विशर थे। थिएटर के अंदर खाली जगह पर दुकानें लगा दी गई थी, बाहर निकलने की जगहें ब्लॉक थीं और डीएवी ट्रांसफॉर्मर की मेंटेनेंस भी वक्त पर और ठीक तरीके से नहीं हुई थी। कुल मिलाकर के सुरक्षा के पुख्ता इंतजाम न होने के कारण लोगों की जान गई।
अंदर बैठे लोगों को धुएं के अलावा आग की कोई खबर नहीं थी। इसके अलावा प्रोजेक्टर ऑपरेटर को भी आग लगने की जानकारी नहीं थी। लेकिन उपहार सिनेमा के मैनेजर और अधिकारियों को इन सभी बातों की जानकारी थी कि आग लगी है, पर सभी ने इसे अनदेखा कर दिया। लोग घुट घुट कर मरते रहे और पर्दे पर फिल्म चलती रही। उधर पर्दे पर सैनिक पाकिस्तान से जंग कर रहे थे, इधर लोग जिंदगी और मौत के बीच की जंग लड़ रहे थे। इसके बाद शुरू हुआ तहकीकात और कोर्ट केस का दौर। Why did the case drag on for so long? घटना की जांच के लिए एक कमेटी बनाई गई, जिसने 3 जुलाई उन्नीस सौ सत्तानवे को अपनी पहली रिव्यू रिपोर्ट पेश की। रिपोर्ट में cinema hall authority, Delhi electricity board, fire service, licensing branch of Delhi police और म्यूनिसिपल कॉरपोरेशन को घटना का जिम्मेदार ठहराया गया। कोर्ट ने उपहार सिनेमा के मालिक सुशील अंसल, उनके भाई गोपाल अंसल, दिल्ली बोर्ड के एक इंस्पेक्टर और फायर ब्रिगेड के दो अधिकारियों के खिलाफ गैर जमानती वारंट जारी किया। कई दिनों तक गिरफ्तारी से बचने के बाद आखिरकार 27 जुलाई उन्नीस सौ सत्तानवे को पहली गिरफ्तारी हुई। इसके दो दिन बाद मामले की जांच दिल्ली पुलिस की जगह सीबीआई को सौंप दी गई। सीबीआई ने मामले में जांच करते हुए 15 नवंबर उन्नीस सौ सत्तानवे को सुशील अंसल, गोपाल अंसल सहित 16 लोगों के खिलाफ अदालत में चार्जशीट दायर की। सीबीआई की जांच में कई फैक्ट सामने आए थे। सबूतों के साथ छेड़छाड़ की बात कही गई। अदालत में काफी लंबा ट्रायल चला, लेकिन कुछ भी साबित नहीं हो पाया। 10 साल बाद यानी 20 नवंबर 2007 को मैजिस्टीरियल कोर्ट ने अपना फैसला सुनाया। तब तक चार्जशीट में आरोपित कई लोगों की तो मौत हो चुकी थी और अंसल बंधु जेल में थे। इनमें से कईयों को सात महीने से लेकर सात साल तक की सजा सुनाई गई। अंसल ब्रदर्स को मात्र दो साल की सजा और दोनों पर ढाई ढाई करोड़ रुपए का जुर्माना भी लगाया गया। इसके साथ ही उपहार सिनेमा के तीन मैनेजर और तीन डीएवी अधिकारियों को सात साल की सजा हुई। इसके बाद मामला पहुंचा हाई कोर्ट, जहां अंसल बंधुओं की सजा को घटाकर एक साल कर दिया गया। अग्निकांड की पीड़िता नीलम कृष्णमूर्ति ने इसे सुप्रीम कोर्ट में चुनौती दी। फिर 2015 में सुप्रीम कोर्ट का फैसला आया, जो और भी चौंका देने वाला था। कोर्ट ने अंसल ब्रदर्स की जेल की सजा पूरी तरह माफ कर दी और उनके ऊपर तीस-तीस करोड़ का जुर्माना लगाया गया। पीड़ित परिवार ने दोबारा सुप्रीम कोर्ट में याचिका दायर की। इस केस पर कोर्ट का अंतिम आदेश 2017 में आया, जहां तीन जजों की बेंच ने गोपाल अंसल को एक साल की सजा सुनाई।
सुशील अंसल की उम्र 77 साल थी। उम्र को देखते हुए उन्हें रिहा कर दिया गया। यह कोर्ट केस एक दशक से भी ज्यादा चला और शुरुआती सात सालों में इससे जुड़ी 344 हियरिंग हुई। आपको शायद इसके बारे में पता ना हो, लेकिन जब उपहार सिनेमा बनने वाला था तब डिप्टी कमिश्नर जिन्हें उसकी लाइसेंसिंग करनी थी, उन्होंने 10 से ज्यादा नियमों के बारे में बताया था जिन्हें तोड़ा गया था। पर आग लगने की घटना यानी 14 साल बाद तक भी उन्हें ठीक नहीं किया गया था। दोस्तों, ये तो था क्रिमिनल केस, लेकिन इससे रिलेटेड एक सिविल केस भी दायर हुआ था। अक्सर हम सुनते हैं कि सरकार किसी घटना के घटने पर मुआवजे की घोषणा करती है, लेकिन यह सिविल केस थोड़ा अनूठा था। इसमें दोषियों से मुआवजे की रकम वसूल की जानी थी। घटना के बाद पीड़ित परिवारों ने एक संगठन बनाया, association of the victims of Uphaar tragedy, यानी AVUT। इसने उपहार सिनेमा मालिकों पर सिविल कॉम्पनसेशन यानी नागरिक मुआवजे का केस दर्ज किया। 24 अप्रैल 2003 को दिल्ली की एक अदालत ने एक लैंडमार्क फैसला सुनाया। कोर्ट ने तय किया कि दोषियों से मुआवजे के तौर पर 25 करोड़ रुपए की रकम वसूली जाएगी, जिसका 55% अंसल भाइयों से वसूल करना था और बाकी 45% रकम Delhi electricity board, fire service, licensing branch of Delhi police और म्यूनिसिपल कॉरपोरेशन से लेना था। बाद में यह केस सुप्रीम कोर्ट पहुंचा, जहां 13 अक्टूबर 2011 को सुप्रीम कोर्ट ने फैसला सुनाया, जिसके तहत मुआवजे की रकम को आधा कर दिया गया। AVUT की अध्यक्ष नीलम कृष्णमूर्ति, जिनके दोनों बच्चे इस हादसे में चल बसे, उन्होंने कोर्ट के फैसले पर संगठन की तरफ से नाराजगी जताई। उनका कहना था कि बात पैसों की नहीं है, बल्कि पब्लिक प्लेस पर safety में जवाबदेही और कड़े सुरक्षा मानदंडों की है। AVUT की लड़ाई अभी इस मामले को लेकर जारी है। 2020 में भी AVUT ने रिव्यू पिटिशन दायर की थी, लेकिन कोर्ट ने उसे खारिज कर दिया। कंक्लूजन, 26 साल चले इस लड़ाई के बाद सवाल आज भी वही है। हत्या का इरादा न होते हुए लोगों की गलतियों की वजह से इतनी बड़ी घटना घटित हुई। वैसे आग लग जाना, कोई हादसा हो जाना किसी के हाथ में नहीं है, लेकिन हादसा होने के बाद नुकसान कम हो, यह हमारे हाथ में होता है और इसी के लिए रेगुलेशन और नियम बनाए जाते हैं। उपहार मामले में एक भी रेगुलेशन का पालन नहीं किया गया। अब नेटफ्लिक्स की webseries उपहार सिनेमा में नीलम कृष्णमूर्ति की कहानी बताने जा रही है, जिनके बच्चे इस अग्निकांड में मारे गए थे। उपहार सिनेमा कांड कई लोगों के जहन में आज भी ताजा है। इस कांड में दोषी किसे ठहराया जाए? क्या आपको लगता है कि विक्टिम्स को न्याय मिल पाया है? और अगर नहीं तो वो कैसे मिल सकता है? अपनी राय कमेंट सेक्शन में जरूर शेयर करें। StudyIQ IAS, अब तैयारी हुई अफोर्डेबल।